और उनके पत्ति आलोक मौरिया की खबरें सुर्खियों में आने का असर बिहार के बकसर में दिखाई दिया जहां पिंटू नाम के एक आदमी पर उनकी अपनी पत्ति के पढ़ाई छुड़वाने का आरोप लगा दिया पत्ति के मताबिक उनके पत्ति को इस बात का डर सताने लगा कि कहीं वो भी अधिकारी बनने के बाद उसे रिष्टा न तोड़ने और इसी डर की वज़े से बकसर जिले में रहने वाले पिंटू ने अपने पत्ति के पढ़ाई चुड़वा दी जानकारी के मताबिक पिंटू की पत्नी खुश्बू उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में रहकर बिहार प्रशासनिक सेवा की तयारी कर रही थी लेकिन उनका कहना है कि यूपी की पीसे सदिकारी जोती मौरिया की कहानी सामने आने के बाद उन्होंने अपनी पत्नी को वापस अपने गाउं बला लिया लेकिन पिंटू के इस रवईये से परिशान होकर उनकी पत्नी खुश्बू थाने पहुंच गई जिसके बाद पुलिस अधिकारियों ने पिंटू को समझाने की कोशिश की लेकिन SDM जोती मौरिया के पती आलोक मौरिया की हालत देखकर उन्होंने पत्नी को पढ़ाने से साफ मना कर दिया प्रदान मंत्री नरेन्द मोदी ने एक समान नागरिक सनिता का जिकर कर देश में बड़ी बैस छेड़ दिया है यूनिपॉर्म सिविल कोट पर जांक केंडर सरकार तैयारी कर रही है और इन सब के बीच विपक्ष भी लगातार सरकार से सवाल कर रहा है विपक्ष का कहना है कि यू सी सी से पूर्वोत्तर की संस्कृती रिती रवाजों पर असर पड़ेगा इस पर केंडरी मंत्री एसपी सिंग बगेल नियूज 18 इंडिया से बात करते हुए विपक्ष पर परटवार किया साथी एसपी सिंग बगेल ने कहा कि लॉग कमिशन ड्राफ तयार कर रहा है लॉग कमिशन के चेर्मिन ने ये बात ज़त कहा गया धादमिट लोगों से और संकित संदाए से पल्टिकल पार्टी से कि वो अपने सुझा होते हैं लगबग आठ लग सुझा होगी आए हैं जिसका धिन किया जा रहा है तो अभी से किसी भी पकारती कलपना करने ठीक नहीं है 17 महीने से जादा वक्त से रूस के साथ जंग लड़ रहे युकरेन के राष्टपती विलादिमिर जलेंस्की ने दावा किया कि डर की वज़े से वैगनर चीफ यगिनी प्रिगोजिन जंग का मैदान छोड़ कर भाग गए स्पेन के मीडिया को दिये एक इंटिव्यू में जलेंस्की ने तो यहां तक दावा कर दिया कि युद्ध के दौरान युकरेनी सेना ने वैगनर ग्रूप के हजारों लड़ाकों को धेर कर दिया और कई लाकों से उन्हें खडेर दिया स्पेन के मीडिया के मताबिक जिलिंस्की ने दावा किया कि यूक्रेञ्ण के सैनिकों ने अकेले पूर्वी यूक्रेञ्ण में 21,000 वैगनर लड़ाकों को मार डाला जबकि इस दौरान 80,000 वैगनर लड़ाके गायल हो गए जिलिंस्की ने ये तक कह दिया कि रूस की तरफ से अथियार मिलने में हो रही देरी की वज़े से इवगिनी प्रिगोजन ने पुतिन के खिलाब बगावत की प्रिगोजन के मैदान चोड़ने के बाद बीते 18 महीने से जारी जंग में उन्हें जीत का दावा किया और बताया कि पुतिन उन्हें मारना चाहते हैं जो कि पूरी दुनिया पुतिन को मारना चाहती है पुटिमी मीडिया के मताबिक वैगनेर ग्रूप से बढ़ते खतरे को देखते हुए पोलन ने बेलरूस से लगी सीमा पर फुलिस वालों को तैनात कर दिया पोलेंड पहले से ही रूस के सबसे भरोसे मंद दोस्त बेलरूस से परिशान है क्योंकि पोलेंड के पडोसी देश बेलरूस में रूस की कई खतरनाक मिसालें तैनात हैं और उसे डर है कि युक्रेन की मदद करने पर पुतिन आज नहीं तो कल उस पर भी अमला कर सकते हैं क्योंकि अमेरिका और बिटन के बाद पोलन ही युक्रेन का सबसे बड़ा मददगार देश है पोलन पश्चिमी देशों और युक्रेन के बीच सबसे एहम कड़ी है क्योंकि उसकी सीमा युक्रेन से लगी हुई है और अमेरिका समेथ पश्चिमी देशों से युक्रेन को मिलने वाली मिलिटरी मदद का रास्ता वहीं से होकर जाता है पश्चिमी मीडिया ने दावा किया कि पोलन इस बात से खौफ में है कि ये लडाके कभी उसकी सीमा में गुश सकते हैं इसी वज़े से पोलन ने बेलरूस से लगी सीमा पर पुलिस वालों को तैनात कर दिया